ओह, जोमेटो की यहाँ पर ज़बरदस्त लिस्टिंग के बाद और ज़बरदस्त पैसा बनने के बाद, जहाँ पर सब बोल रहे थे कि पैसा बनना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन हमने आपको बोला जोमेटो में के लिए और जोमेटो में धमाकेदार पैसा बनता हुआ दिखाई दे रहा है, डबल हो चुका है। अब आज यहाँ पर अर्जेंटली मैं आपसे बात करना चाहता हूँ GLENMARK LIFE SCIENCES के बारे में। अब देखिए, यहाँ पर आपने ग्रे मार्केट प्रीमियम देखा होगा, बहुत सारे लोगों ने आपको अप्लाई करने के लिए बोला होगा, बहुत सारे लोगों ने स्ट्रेटेजी बताई होगी, लेकिन एक चीज़ है जो गड़बड़, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये एक ऐसा आईपीओ है, यहाँ से आपका पैसा लिस्टिंग गेन के बाद भी बन सकता है और बहुत मोटा मुनाफा आप बना सकते हो सितंबर अक्टूबर के महीने में। बड़े ध्यान से आप इस वीडियो को देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैं आपको बता रहा हूं गारंटी के साथ ऐसी वीडियो आपको और कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी जो आईपीओ का मैं आपको Review करने वाला हूं। और इस आईपीओ के बारे में जो मैं आपको बताने वाला हूं, जो इसका पोटेंशियल है वो मैं आपको बताऊंगा कि जो बड़े प्लेयर है एफआईआईज यहाँ पर क्या प्लान बना रहे हैं, म्यूचुअल फंड क्या प्लान बना रहे हैं, कैसे इसके पोटेंशियल को अनलॉक करेंगे और कब अनलॉक करेंगे, वही मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। आईपीओ कैसा है, ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या है, लिस्टिंग गेन क्या है, ये सब तो आपको और भी कहीं भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन मेरा वीडियो इसीलिए खास है क्योंकि मैं आपको अंदर की चीज़ें बताता हूं और जो काफ़ी काम की होती है बाद में जाकर आप यहाँ पर खुद यहाँ पर समझ जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, शुरू करते हैं मेरे साथ। नमस्कार, मैं ANKIT और एक बार स्टार्ट करते हैं market maestro long term philosophy of investing. GLENMARK LIFE SCIENCES का मैं गेम पूरा रिवील करूं कि यहां पर एफआईआईज क्या प्लान बना रहे हैं, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमने ये जो आईपीओ Review का सिलसिला था ये हमने तकरीबन आज से तीन साढ़े तीन साल पहले शुरू किया था। पूरे यूट्यूब में सबसे पहले हिंदी चैनल हमारा था और वहाँ से हमने आईपीओ Review करना शुरू किया था, जिसमें बहुत सारे आईपीओ आए, जिसमें H D F C, M C, D mart, I R C T C, बड़े बड़े आईपीओ यहाँ पर धुरंधर आईपीओ आए। अब तक हमने अगर आप देखेंगे तो 100 से ज़्यादा आईपीओ Review कर लिया है और उन 100 में से हमारी जो एफिशिएंसी है वो 100% रही है। अभी तक आप जो हमारे पुराने मेंबर होंगे, पुराने सब्सक्राइबर होंगे, ये बात जानते होंगे, अभी तक ऐसा कोई भी आईपीओ नहीं हुआ जिस पे हमने बोला कि आपको लिस्टिंग गेन मिलेगा, आपको अच्छा मुनाफा मिलेगा और वो मिला नहीं आपको। हाँ, एसबीआई कार्ड के साथ हुआ था जहां पर 700 का आईपीओ था प्राइस और वो 500 तक चला गया था कोविड के कारण में, लेकिन हमने तुरंत एक अर्जेंटली वीडियो बनाकर मैंने बताया था कि भाई यही 500 में लगा दो, अच्छा मौका है, ये 1000 भी हो जाएगा और आज 1000 हो गया एसबीआई कार्ड, डबल हो चुका है वहां से और काफ़ी ज़बरदस्त पैसा वहां पर भी हमने बनाया। तो आईपीओ में जो हमारा रिकॉर्ड रहा है वो काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। ये मैं आपको जो नए मेंबर है, जो नए सब्सक्राइबर है, उन तक ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि H D F C M C का जब आईपीओ आया था तो मैंने आपको पहले ही बताया था भाई ये शेयर 3000 जाएगा। आज H D F C M C 3000 के पास है। I R C T C का आईपीओ आप यकीन नहीं करेंगे 300 में आया था। मैंने आपको बताया था I R C T C जो है वो 1500 जाएगा। आज आईआरसीटीसी यहाँ पर 2000 चला गया। एसबीआई कार्ड 500 हो गया था, मैंने आपको बताया था भाई एसबीआई कार्ड 1000 जाएगा, आज एसबीआई कार्ड जो है वो यहाँ पर 1000 जाएगा। ऐसे बहुत सारे, मैजगॉन का आईपीओ आया था, मैंने आपको बताया था 200 के ऊपर जाएगा, आज मैजगॉन डॉक 200 के ऊपर है यहाँ पर, जबकि वो काफ़ी लिमिट वाली कंपनी है। तो ऐसे बहुत सारे किस्से हमारे आईपीओस की जहाँ पर हमारी जो सक्सेस रेशो है वो यहाँ पर 100 में से 100% यहाँ पर रही। मैं आपको बस बताना ये चाहता था कि कभी भी कोई आईपीओ आए तो आप एक बार मेरा Review ज़रूर देख लें। हाँ, मैं हर आईपीओ का नहीं कर पाता हूँ क्योंकि ज़रूरत भी नहीं रहती कि हर आईपीओ में मैं आके अपना ओपिनियन दूँ, लेकिन जब ज़रूरी रहता है तो मैं ज़रूर आके आपको यहाँ पर बताता हूँ। जैसे जोमेटो में मैंने दो बार आपको बताया। अब GLENMARK LIFE SCIENCES में भी आपको मैं आईपीओ का बता रहा हूँ, और क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ जो प्लान बनने वाला है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, देखिए फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं, वैल्यूएशन काफ़ी अच्छा है। वैल्यूएशन अगर आप इंडस्ट्री के हिसाब से देखोगे तो इन्होंने काफ़ी कम रखा है। 22 का पी आपसे डिमांड कर रहे हैं, इंडस्ट्री देखोगे तो 40 के आसपास की है, 100 से भी ज़्यादा हाईएस्ट है और 24 के आसपास लो है। तो 22 का पी ज़बरदस्त इन्होंने प्राइस रखा है। आपसे चाहते तो 50 के पी पे भी डिमांड कर सकते थे, यानी कि प्राइस को 1400 भी रख सकते थे, लेकिन इन्होंने 700 ही आपसे यहाँ पर आस्किंग प्राइस रखा है। आस्किंग पी 22 का है। अच्छा लगा मुझे ये देखकर कि अच्छे प्राइस पर आपके लिए इन्होंने लेकर आए। ग्रे मार्केट में क्या दिक्कत है, ग्रे मार्केट जो चल रहा है सिर्फ 15 से 20% का LISTING GAIN दिखा रहा है। कुछ दिन पहले थोड़ा ज़्यादा दिखा रहा था। फ्लक्चुएशन हमें दिखाई दे रहा है 864 के आसपास चल रहा है अनऑफिशियल मार्केट में। शायद ये सात बजे छब्बीस जुलाई को, यानी कि कल जब आप आईपीओ लगाना स्टार्ट करेंगे तो ग्रे मार्केट शायद वहां से डिमांड देखकर ऊपर के तरफ बढ़ता चला जाए। अच्छा, अब आईपीओ में आपको लगाना कैसे है, आईपीओ में एप्लीकेशन कैसे लगती है, अगर आप जानना चाहते हैं तो सिर्फ आपको आपके नेट बैंकिंग में जाना है। उससे भी पहले आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। डीमैट अकाउंट कैसे खुलाना है, पाँच मिनट में खुल जाता है जी। आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पर जाइए, अपना फ़ोन नंबर दीजिए, मेरी टीम जीरोधा की टीम आपकी हेल्प करेगी डीमैट अकाउंट खुलाने के लिए। डीमैट अकाउंट खुला लीजिए अपना, अपने फैमिली का जितना हो सके डीमैट अकाउंट खुला लीजिए और यहाँ पर जाकर नेट बैंकिंग में जाइए अपने ऑफिशियल, और वहाँ पर जाकर आप जब जाएंगे डीमैट सर्विसेज में, वहाँ पर आपको मिल जाएगा कि आप आईपीओ में एप्लीकेशन लगा सकते हैं। यूट्यूब में ऐसे बहुत सारे वीडियो हैं। हाँ, मेरा यही सजेशन है कि आप हर फैमिली मेम्बर से एक एक लॉट ही अप्लाई करें, उससे ज़्यादा अप्लाई करने की कोशिश ना करें। आईपीओ के बाद की स्ट्रेटेजी काफ़ी सिंपल है। आईपीओ मिलने के बाद आप 50% प्रॉफिट निकाल लें और 50% को होल्ड। अब GLENMARK LIFE SCIENCE का आईपीओ का नवंबर और सितंबर अक्टूबर से क्या कनेक्शन है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए, इस आईपीओ में क्या है, सबसे पहले तो इशू साइज, दो तीन चीज़ है जो गड़बड़ मुझे दिखाई दे रही। इशू साइज कम है, अगर इशू साइज कम रहता है that means that is easy to manipulate, तो ऑपरेटर्स इसे ज़्यादा भाव लगाते हैं, उस हिसाब से इसका GMP काफ़ी कम आ रहा है, यानी कि 15-20% का ग्रे मार्केट प्राइस आ रहा है, प्रीमियम आ रहा है, काफ़ी कम है, काफ़ी कम है अगर आप इशू साइज को देखोगे तो। पहला पॉइंट यहाँ पर ये है। दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि ये काफ़ी रीजनेबल प्राइस है, यानी कि वैल्यूएशन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी नीचे है, काफ़ी कम डिमांड कर रहा है आपसे, फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऑपरेटर्स की जो प्लानिंग चल रही है, जो एफ आई आईज की प्लानिंग चल रही है इस आईपीओ से रिलेटेड, कि एक बार लिस्ट होने देते हैं उसके बाद थोड़े दिन इसको चलने देते हैं, तीन चार दिन, सात दिन, दस दिन, उसके बाद इसको उठाना चालू करेंगे। क्योंकि देखिए ये जो है अभी जो प्राइस चल रहा है ये ऑलमोस्ट अपने लोएस्ट पे चल रहा है, यहाँ से बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावनाएं नहीं है। यानी कि आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल अप्लाई कीजिए, लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करिए। और मैं बोलूँगा लिस्टिंग गेन के लिए ही नहीं, शॉर्ट टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म के लिए भी अप्लाई करें। इसके बाद आईपीओ का यहाँ से गिरने की संभावनाएं कम है, बढ़ने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। यानी कि जो इसका पोटेंशियल अनलॉक करेंगे एफ आई आईज वो धीरे धीरे करेंगे, और एफ आई आईज ने नहीं किया तो म्यूचुअल फंड करेंगे, और ये करना चालू करेंगे अगस्त से। जब से इसकी लिस्टिंग हो जाएगी अगस्त में, तब आपको दिखेगा कि आखिरी आखिरी अगस्त में और उसके बाद सितंबर और अक्टूबर में इसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं तो मेरा आपसे यही सजेशन रहेगा कि इस आईपीओ को आप सिर्फ 20% ही प्रॉफिट बुक करें लिस्टिंग गेन का, बाकी होल्ड करें। और अगर लिस्टिंग गेन नहीं आती है तो भी होल्ड करें और नवंबर तक इसे लेकर जाए, एटलीस्ट ट्राई करें नवंबर दिसंबर तक इसे लेके जाएं, उसमें आपको इसका पोटेंशियल अनलॉक होता हुआ दिखाई देगा। जैसे जैसे पीई बढ़ेगा वैसे वैसे आपको मार्केट प्राइस भी बढ़ता दिखाई देगा और आप ज़बरदस्त मुनाफा बनाएंगे। ये वो वाला आईपीओ नहीं है कि जहां पर आप लिस्टिंग गेन में 50-60% बना लिए और उसके बाद वहां से निकल गए ना, आप इसमें थोड़ा सा वेट करें, थोड़ा सा पेशेंस रखें, एफ आई आई को आने दे गेम में, म्यूचुअल फंड को आने दे गेम में, जैसे ही वो एंट्री मारेंगे आप वहां से एग्जिट ले लीजिए। और मैं आपको बता रहा हूँ म्यूचुअल फंड ज़्यादा दिन के ज़्यादा देर के लिए एंट्री नहीं करते हैं आईपीओ में। वो अगर एंट्री किए हैं तो उनका श्योर शॉट रहता है कि वो छः महीने बाद उस आईपीओ से निकल जाएंगे, क्योंकि नए आईपीओ में उनको लगाना रहता है। तो आप इसे लंबा लेके भी मत जाए दिसंबर से ज़्यादा, क्योंकि इशू साइज कम है, लिक्विडिटी का इशू आएगा। उम्मीद है आपको मेरी स्ट्रेटेजी आज के वीडियो की अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया लाइक करें, शेयर करें बाकी लोग के साथ अगर आपको यहाँ पर पसंद आया है, और इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए। अच्छा, एक और कमाल का आईपीओ यहाँ पर आ रहा है और उसका GMP 60% है। अचानक से खबर आया कि अभी अपना वेडनेसडे को परसों से चालू हो जाएगा उस आईपीओ में। वो आईपीओ भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। थोड़ा लोन का डिफ़ॉल्ट चल रहा है कंपनी के ऊपर, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त कंपनी है। ऑटो की ऐसी ऐसी चीज़ बनाती है, चाहे टू व्हीलर हो, इसके साथ चाहे पैसेंजर व्हीकल हो, ऑफ हाईवे वाली व्हीकल हो, कैसे भी व्हीकल हो, सब में ये अपने प्रोडक्ट यहाँ पर बेचती है। एक लीडिंग कंपनी है। अगर आप जानना चाहते हैं उस आईपीओ का Review तो मैं कल ही वीडियो बनाऊंगा, अगर आप आज के वीडियो में देते हैं हमें दस हज़ार लाइक के आसपास। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलूंगा आपसे अगले वीडियो के साथ में।